दोस्तों, sweet corn की तो बहुत सारी रेसिपी आप सबने ट्राई किए होंगे, लेकिन आज मैं sweet corn की ऐसे एक नई तरीके की और बहुत ही मज़ेदार यम्मी डिलीशियस एक रेसिपी लाई हूँ, जो आप सब पूरे परिवार मिलके खाओगे ना तो भी पेट भरेगा, लेकिन मन नहीं भरेगा। और दोस्तों, sweet corn की ऐसी रेसिपी आप सबने पहले कभी नहीं बनाए होंगे। तो देखो, sweet corn की ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो sweet corn लिए हैं, लेकिन दो का यूज़ हम नहीं करेंगे, यहाँ पे हम एक ही यूज़ करेंगे। अगर आपके घर के मेंबर ज़्यादा हो तो आप दो तीन ले सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक ही sweet corn का यूज़ करूँगी। तो इसके लिए देखो, sweet corn को अच्छे से इसका जो ऊपर का छिलका है ना, इसको निकाल के एकदम से अच्छे से इसको साफ़ कर लेना है पहले। तो अभी इस sweet corn को जो है ना, थोड़ा छोटा छोटा पीसेस में इसको कट कर लेंगे। छोटा पीसेस करेंगे ना तो ये बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो देखो, मैंने इसी तरह इसको तीन पीसेस में डिवाइड कर लिए हैं, इससे ज़्यादा छोटा नहीं करना है। तो देखो, ऐसे ही इसको छोटा कर लेना है। ऐसा करेंगे ना तो हमारा काम बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसान हो जाएगा। तो अभी यहाँ पे मैं एक प्लेट लिए हूँ, प्लेट के अंदर sweet corn को रख देंगे और थोड़ा थोड़ा करके इसको निकाल लेंगे। इसका निकालने का बहुत ही एक आसान तरीका है। पहले आप sweet corn के एक लाइन को निकाल लो, फिर ये खुद ब खुद ही निकल जाएगा और बहुत ही जल्दी निकल जाता है। इसके जो दाना है ना, निकालने का यही एक आसान सी ट्रिक है। एक संग आप बहुत सारे sweet corn की दाना बहुत ही आसानी से निकाल सकते हो। तो इसी तरह बाकी जो दो पीसेस है उसका भी मैं सारे दाना जो है ना निकाल के प्लेट में ले लेंगे। तो देखो, एक sweet corn में मेरा इतना सारा दाने मिले हैं। तो इसको अभी मैं साइड में रखते हैं और दूसरे एक साइड में गैस के ऊपर कढ़ाई में दो कप भर के पानी गर्म होने के लिए छोड़ दिए थे। पानी जब गर्म हो जाए तब ये sweet corn के जितने सारे दाने हमने निकाल के रखे थे ना, पानी के अंदर डाल देंगे और बिल्कुल हाई फ्लेम में इसको तीन से चार मिनट के लिए उबालेंगे। तीन से चार मिनट में ये उबल जाएगा। और देखो यहाँ पे सारे दाना जो है ना पानी के नीचे है। जैसे जैसे ये दाने उबलता जाएगा ना, ये अपने आप ही तैरता हुआ पानी के ऊपर आ जाएगा। तो आप समझोगे आपका दाना जो है ना अच्छे से पक गया है। तो मैं अभी आपको थोड़ा एक उठा के दिखाती हूँ। देखो ऐसे दबाओगे ना तो ये आसानी से दब जाता है। तो मतलब सारे sweet corn के जो दाने हैं पूरा अच्छे से पक गया है। और आप देखो ये पानी के ऊपर तैर भी रहा है। तो अभी इसको छन्नी से निकाल के ले लेंगे। इसका जो पानी है इसको अलग कर देंगे और दाने को अलग कर देंगे। दोस्तों ये पानी में बहुत ही अच्छे से sweet corn के फ्लेवर रहता है, तो आप इसको सब्जी पकाने के लिए यूज़ कर सकते हो। तो अभी दूसरे एक साइड में मैंने एक प्लेट लिया है और एक कद्दूकस लिए है। यहाँ पे मैं एक बड़ा सा चीज़ का क्यूब लिए है। दोस्तों यहाँ पे हमारा जो चीज़ है ना ये थोड़ा मेल्ट हो गया है, मतलब मैं इसको फ्रिज से बहुत पहले निकाल के रखे थे इसलिए ये थोड़ा मेल्ट हो गया है। अगर आप ज़्यादा टाइम तक फ्रिज से निकाल के रखो ना तो मेल्ट हो जाता है। और अगर आप चाहो तो इसको एकदम डायरेक्ट फ्रिज से निकाल के कद्दूकस कर सकते हो। तो देखो मैंने इसको कद्दूकस कर लिया है, हमारा ये चीज़ जो है ना अब इसको साइड में रखते हैं और आगे का तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो गैस के ऊपर मैं पैन को पहले से गर्म होने के लिए छोड़ दिए थे। अभी यहाँ पे एक छोटा चम्मच जितना तेल डाल देंगे। तेल को भी गर्म कर लेंगे और पहले से मैं एक प्याज का पापड़ी को काट के निकाल के रखे थे, वही पापड़ी को इसमें डाल देंगे और एकदम मीडियम टू लो फ्लेम में इसको थोड़ा सेलो फ्राई करेंगे एक मिनट के लिए। ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो यहाँ पे देखो इतना ही फ्राई करना है ताकि इसका कच्चापन थोड़ा चला जाए, लेकिन इसका जो क्रिस्पीनेस है ना, जो क्रंचीनेस फ्लेवर है ना, वो रहना चाहिए, तभी हमारा रेसिपी खाने में अच्छा लगेगा। तो इसी तरह मैं सारे प्याज के पापड़ी को तेल से निकाल के ले ली हूँ और उसी के साथ मैं यहाँ पर डेढ़ टेबल स्पून जितना बटर डाल दिए हैं। बटर को भी अच्छे से गर्म करके मेल्ट कर लेंगे और यहाँ पे मैं सात से आठ लहसुन की कलियाँ को एकदम बारीक बारीक छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए थे, उसको डाल देंगे। इस रेसिपी में अगर इसी तरह लहसुन डालेंगे ना तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और इसका स्वाद भी बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप लहसुन खाना नहीं पसंद करते हो तो लहसुन को स्किप कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे हींग का यूज़ नहीं करना, हींग का स्वाद इसमें अच्छा नहीं लगता है। तो देखो एक मिनट के लिए मैंने लो फ्लेम में लहसुन का अच्छे से थोड़ा पका लिया है। अभी यहाँ पे मैं डेढ़ टेबल स्पून जितना मैदा डाल देंगे, यानी जितना आपको बटर लेना है उतना ही आपको मैदा लेना है। अगर आप मैदा खाना नहीं पसंद करते हो तो आप आटे का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन क्वांटिटी जो है ना, जितना बटर लेना है उतना ही लेना है। अभी देखो तीन चार मिनट के लिए इसको अच्छे से भून लिए है। अभी हमारा मैदे का कलर थोड़ा चेंज हो गया है और ये भून भी गया है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे। ये लिक्विड दूध है, इसको मैं पहले से उबाल के ठंडा कर लिए थे। अभी ये दूध जो है ना रूम टेम्परेचर का है, इसमें ठंडा दूध ही यूज़ करना है, गर्म दूध नहीं यूज़ करना है। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं दूध डालूँगी और मैदे को जो है ना अच्छे से दूध के संग मिक्स करके पकाएंगे। दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखना है, दूध को एक संग नहीं डालना है। एक संग डाल दोगे ना तो ये मैदा जो है ना एकदम लम्स पड़ जाएगा और रेसिपी अच्छा नहीं बनेगा। तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध डालेंगे और मैदे को दूध के संग अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और गैस का फ्लेम को एकदम लो पे रखना है। तो देखो एकदम अच्छे से मिक्स कर दिए है। यहाँ पे मैं एकदम टोटल 400 ग्राम जितना दूध डाले हैं। कप से देखो तो डेढ़ कप जितना दूध मैंने यहाँ पे डाले हैं। अच्छे से मिक्स कर दिया है। अभी यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल दिए हैं, एक छोटा चम्मच जितना, और एक छोटा चम्मच जितना रेड चिली फ्लेक्स और एक छोटा चम्मच जितना ऑरिगेनो सीजनिंग डाले हैं। और पहले जो हमने sweet corn के दाने को उबाल के रखे थे इसी टाइम डाल देंगे और गैस का फ्लेम को भी एकदम लो पे रखेंगे। लो पे रख के सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। और हमने जो पहले प्याज का पापड़ी को फ्राई करके रखे थे इसी टाइम डाल देंगे और अच्छे से सबको मिक्स करेंगे। दोस्तों यहाँ पे देखो ये जो ग्रेवी है ना, एकदम क्रीमी क्रीमी टेक्सचर हो गया है। बिना क्रीम डाल के भी कितना अच्छा क्रीमी क्रीमी टेक्सचर हो गया है। दोस्तों, आप भी इसी तरह ये स्वीट Corn की रेसिपी घर में एक बार ज़रूर बनाना। बच्चों से बड़े सबको बहुत पसंद आएँगे और ये खाने में किसी पिज़्ज़ा से कम नहीं लगेगा। तो यहाँ पे हमने जो चीज़ को पहले कद्दूकस करके रखे थे, इसी टाइम डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर गैस का फ्लेम को भी कर देंगे बंद। गरम रहेगा तो गरम रहते रहते चीज़ अपने आप ही पिघल जाएगा। देख सकते हो ना दोस्तों कितना क्रीमी क्रीमी टेक्सचर हुआ है ग्रेवी का। तो देखो बहुत ही यम्मी डिलीशियस बन गया हमारा वाइट सॉस sweet Corn. दोस्तों आप सबने वाइट सॉस पास्ता तो बहुत तरह की बना के खाए होंगे, लेकिन इस इस तरह एक बार वाइट सॉस Corn बना के देखना, आप सबको बहुत पसंद आएंगे। दोस्तों मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, देख रहे हो ना कितना प्यारा लग रहा है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है। तो दोस्तों आप सबसे विनती है, वीडियो पसंद आए हैं तो लाइक ज़रूर करना है। ऐसे ही मिलते रहेंगे नई नई रेसिपी के संग। Bye bye.